Hello everyone, welcome to my channel. दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे उत्तराखंड सहायक लेखाकार का प्रीवियस ईयर का पेपर, जिसमें हम देखेंगे उत्तराखंड से पूछे गए महत्वपूर्ण प्रश्नों को, जो कि आपके आने वाले एग्जाम के लिए काफ़ी ज़्यादा बेनिफिशियल होने वाले हैं और हो सकता है कि आने वाले एग्जाम में भी ये प्रश्न रिपीट। शुरू करते हैं। सबसे पहला प्रश्न इसमें 2011 की जनगणना के अनुसार उत्तराखंड में महिला साक्षरता प्रतिशत है, तो इनमें से 2011 की जनगणना के अनुसार महिलाओं की साक्षरता प्रतिशत कितनी रही थी? तो इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन डी सत्तर प्रतिशत। दो हज़ार ग्यारह की जनगणना के अनुसार महिलाओं की साक्षरता प्रतिशत थी सत्तर प्रतिशत। अगला प्रश्न है, उत्तराखंड राज्य का शैक्षणिक अनुसंधान एवं प्रशिक्षण परिषद का मुख्यालय कहाँ स्थित है? तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी देहरादून। देहरादून में स्थित है उत्तराखंड राज्य का शैक्षणिक अनुसंधान एवं प्रशिक्षण परिषद। अगला प्रश्न है, सही विकल्प चुनिए। तो इनमें से जो सही विकल्प है या सही मिलान जो किया गया है उसको यहाँ पर आपको चुनना है। तो इसका जो पहला है इसमें है देहरादून योग विश्वविद्यालय, तो ये गलत है। सेकंड है इसमें नैनीताल हिमालयन ट्रक फैक्ट्री, ये भी गलत है, ये नैनीताल में स्थित नहीं है। तीसरा है इसमें हरिद्वार में लाल बहादुर शास्त्री अकादमी, ये भी गलत है, ये मसूरी में स्थित है। उसके बाद जो ऑप्शन डी है उत्तरकाशी, ये है नेहरू माउंटेनियरिंग संस्थान, तो ये इस पर राइट आंसर हो जाएगा, जिसको कि हम निम कहते हैं, नेहरू इंस्टीट्यूट ऑफ माउंटेनियरिंग, ये स्थित है उत्तरकाशी में। काफ़ी इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में ये पूछा जाता है। अगला प्रश्न है, उत्तराखंड राज्य का मुक्त विश्वविद्यालय कहाँ स्थित है? तो उत्तराखंड का जो ओपन यूनिवर्सिटी है वो कहाँ स्थित है? तो इसका जो राइट आंसर है ऑप्शन बी हल्द्वानी नैनीताल में। अगला प्रश्न है, उत्तराखंड के किस खिलाड़ी ने ताइक्वांडो में साउथ एशियन खेल में एक गोल्ड मेडल जीता है? जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी सुरेंद्र भंडारी। अगला प्रश्न है, निम्न में से किस व्यक्ति को पद्म भूषण और रेमन मैग्सेसे पुरस्कार मिला है? तो इनमें से किस व्यक्ति को पद्म भूषण और रेमन मैग्सेसे पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी चंदी प्रसाद भट्ट। चंदी प्रसाद भट्ट को पद्म भूषण और रेमन मैग्सेसे पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। महत्वपूर्ण प्रश्न आपके एग्जाम में पूछा जा सकता है। उसके बाद अगला प्रश्न है, रिवर राफ्टिंग के लिए उत्तराखंड में स्थान है, तो रिवर राफ्टिंग के लिए उत्तराखंड में प्रसिद्ध स्थान कौन सा है? तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा option A Kodiala. Kodiala river rafting के लिए प्रसिद्ध स्थान है उत्तराखंड में। उसके बाद अगला प्रश्न है, उत्तराखंड की दूसरी सबसे अधिक जनसंख्या वाली जनजाति कौन सी है? तो उत्तराखंड की दूसरी सबसे अधिक जो जनसंख्या वाली जनजाति है वो इनमें से कौन है? तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी जौनसारी। जौनसारी उत्तराखंड राज्य की दूसरी सबसे बड़ी जनजाति है। उससे पहले अगर बात करें पहले नंबर की तो पहले पर है थारू। थारू जनजाति उत्तराखंड की सबसे बड़ी जनजाति है। अगला प्रश्न है, निम्न में से जौनसारी नृत्य है, तो इनमें से जौनसारी नृत्य कौन सा है? तो इसका जो राइट आंसर है ऑप्शन डी झुमेलो। झुमेलो एक जौनसारी नृत्य है। अगला प्रश्न है, उत्तराखंड में ब्रह्म कमल पाए जाते हैं, तो उत्तराखंड में ब्रह्म कमल किन स्थानों पर पाए जाते हैं? तो इसका जो राइट आंसर है ऑप्शन ए चट्टानों पर। ऊंचे जो चट्टान है वहां पर ब्रह्म कमल उत्तराखंड में पाए जाते हैं। अगला प्रश्न है, भारत रत्न से विभूषित हुए हैं, तो इनमें से कौन है जिनको भारत रत्न दिया गया है? तो उत्तराखंड के एकमात्र व्यक्ति जिनको भारत रत्न दिया गया है वो है ऑप्शन सी पंडित गोविंद वल्लभ पंत। पंडित गोविंद वल्लभ पंत उत्तराखंड के एकमात्र व्यक्ति है जिनको भारत रत्न से सम्मानित किया गया है। अगला प्रश्न है, जौली ग्रांट हवाई अड्डा स्थित है, तो इनमें से जौली ग्रांट हवाई अड्डा कहाँ स्थित है? तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी देहरादून जनपद में। अगला प्रश्न है, उत्तराखंड राज्य का उच्च न्यायालय स्थित है, तो इसका जो राइट आंसर है ऑप्शन ए नैनीताल में स्थित है उत्तराखंड का उच्च न्यायालय। उसके बाद नेक्स्ट है, निम्न में से कौन सा संस्थान कोटद्वार में स्थित है? तो इनमें से कौन सा संस्थान जो है वो कोटद्वार में स्थित है? तो इसका जो राइट आंसर है option A Bharat electronic limited. Bharat electronic limited जो है कोटद्वार में स्थित है। उसके बाद अगला है दयारा है, तो दयारा क्या है? ये एक बुग्याल है, तो राइट आंसर इसका हो जाएगा ऑप्शन सी बुग्याल। दयारा एक बुग्याल है।
अगला प्रश्न है, डोडीताल स्थित है, तो इनमें से किस स्थान पर डोडीताल स्थित है? तो इसका जो राइट आंसर है ऑप्शन बी उत्तरकाशी। उत्तरकाशी में स्थित है डोडीताल। अगला प्रश्न है, जिम कॉर्बेट पार्क दो जनपदों के मध्य स्थित है, तो कौन कौन से दो जनपद है जिनमें जिम कॉर्बेट नेशनल पार्क स्थित है? तो इसका जो राइट आंसर है ऑप्शन सी पौड़ी और नैनीताल। पौड़ी और नैनीताल में फैला है जिम कॉर्बेट नेशनल पार्क। अगला प्रश्न है, कामेट पर्वत की ऊंचाई है, तो इनमें से कामेट पर्वत की ऊंचाई कितनी है? तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी पच्चीस हज़ार चार सौ तेरह फीट। पच्चीस हज़ार चार सौ तेरह फीट है कामेट पर्वत की ऊंचाई। उसके बाद अगला प्रश्न है, दरबान सिंह नेगी को कौन सा सम्मान प्राप्त है? तो दरबान सिंह नेगी को इनमें से कौन सा सम्मान दिया गया है? तो इसका जो राइट आंसर है ऑप्शन बी विक्टोरिया क्रॉस। दोस्तों ये सभी प्रश्न उत्तराखंड के सहायक लेखाकार के परीक्षा में पूछे गए हैं, जो कि आपके आने वाले एग्जाम के लिए भी काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण हो जाते हैं। पद्मश्री लेखिका शिवानी का मूल नाम क्या है? तो शिवानी का मूल नाम क्या है? तो इसका जो राइट आंसर है ऑप्शन डी गौरा। गौरा है शिवानी का मूल नाम। अगला प्रश्न है, जसपाल राणा शूटिंग चैंपियन का मूल प्रदेश है, तो जसपाल राणा जो कि शूटिंग चैंपियन है, इनका मूल प्रदेश कौन सा है? तो इसका जो राइट आंसर है ऑप्शन सी उत्तराखंड। उत्तराखंड से संबंधित है जसपाल राणा। उसके बाद अगला प्रश्न है, सही विकल्प चुनिए। तो यहाँ पर आपको सही विकल्प चुनना है। बुरांस जो है हृदय देखभाल में इसका यूज होता है, तो सही है। ब्राह्मी का जो यूज है वो स्मरण शक्ति और खून साफ करने में, तो ये भी राइट है। तीसरा इसमें गिलोय बुखार कम करने में, तो गिलोय का जो यूज होता है वो बुखार को कम करने में यूज होता है। उपरोक्त सभी, तो डी वाला इसमें ऑप्शन सही हो जाएगा। उपरोक्त सभी जो यहाँ पर सही विकल्प है। अगला प्रश्न है, उत्तराखंड राज्य का गठन हुआ था, तो उत्तराखंड का राज्य का गठन कब हुआ था? नौ नवंबर दो हज़ार को। तो राइट आंसर इसका हो जाएगा ऑप्शन ए नौ नवंबर दो हज़ार को। अगला प्रश्न है, निम्न में पंच केदार नहीं है, तो इनमें से कौन सा पंच केदार नहीं है? तो इसका जो राइट आंसर है ऑप्शन डी गोपेश्वर। गोपेश्वर पंच केदार में शामिल नहीं है। इसमें दोस्तों केदारनाथ, कल्पेश्वरनाथ, रुद्रनाथ, तुंगनाथ और मदमहेश्वरनाथ जो है पंच केदार में शामिल हैं। अगला प्रश्न है, पाताल भुवनेश्वर स्थित है, तो पाताल भुवनेश्वर कहाँ स्थित है? तो इसका जो राइट आंसर है ऑप्शन ए अल्मोड़ा। अल्मोड़ा में स्थित है पाताल भुवनेश्वर। उसके बाद अगला प्रश्न है, नंदा देवी मंदिर है, तो नंदा देवी मंदिर कहाँ स्थित है? तो इसका जो राइट आंसर है ऑप्शन डी अल्मोड़ा। अल्मोड़ा में स्थित है नंदा देवी मंदिर। अगला प्रश्न है, उत्तराखंड में प्रसिद्ध कुंभ मेला लगता है, तो उत्तराखंड में प्रसिद्ध कुंभ मेला कहाँ लगता है? तो राइट आंसर इसका हो जाएगा ऑप्शन डी हरिद्वार। हरिद्वार में लगता है कुंभ मेला। अगला प्रश्न है, हेमकुंड साहिब अवस्थित है, तो हेमकुंड साहिब कहाँ स्थित है? तो इसका जो राइट आंसर है ऑप्शन डी चमोली। चमोली में स्थित है हेमकुंड साहिब। उसके बाद अगला प्रश्न है, टिहरी बांध किन नदियों के संगम पर बना हुआ है? तो काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में ये पूछा जाता है। तो भागीरथी और भिलंगना के संगम पर बना है टिहरी डैम। तो टिहरी डैम भागीरथी और भिलंगना नदी के संगम पर बना हुआ है। अगला प्रश्न है, उत्तराखंड में अशोक का शिलालेख कहाँ पर स्थित है? तो अशोक का शिलालेख उत्तराखंड में किस स्थान से प्राप्त हुआ है? तो इसका जो राइट आंसर है ऑप्शन डी कालसी। कालसी से प्राप्त हुआ है अशोक का शिलालेख। अगला प्रश्न है, नंदा राजजात का प्रकरण क्या है? यानी नंदा राजजात यात्रा किस कारण से मनाई जाती है, तो यह किस उद्देश्य से मनाया जाता है? तो इसका जो राइट आंसर है ऑप्शन डी मातृ सदन से ससुराल गमन की तीर्थ यात्रा, जो कि माता पार्वती की मातृ सदन से ससुराल गमन की यात्रा को दर्शाता है। अगला प्रश्न है, उत्तराखंड में पंचप्रयाग हैं, तो इनमें से कौन से उत्तराखंड के पंचप्रयाग में शामिल हैं? तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन डी रुद्रप्रयाग, देवप्रयाग, कर्णप्रयाग, नंदप्रयाग और विष्णुप्रयाग। ये सभी पंचप्रयाग में शामिल हैं। रुद्रप्रयाग, देवप्रयाग, कर्णप्रयाग, नंदप्रयाग और विष्णुप्रयाग। अगला प्रश्न है, डौर थाली वाद्य यंत्रों का मुख्य उपयोग क्या है? इनमें से डौर थाली वाद्य यंत्रों का मुख्य उपयोग किस कारण से होता है, किसके लिए होता है? तो इसका जो राइट आंसर है ऑप्शन सी जागर। जागर गाथाओं में उपयोग होता है डौर और थाली का।
उसके बाद अगला प्रश्न है, किसको टिहरी रियासत से राजतंत्र का अंत करने का श्रेय दिया जाता है? तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी श्रीदेव सुमन। श्रीदेव सुमन को टिहरी रियासत से राजतंत्र को अंत करने का श्रेय दिया जाता है। अगला और आज का अंतिम प्रश्न है, अल्पना क्या है? तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी लोक चित्रकला। तो अल्पना एक लोक चित्रकला है। तो ये थे दोस्तों उत्तराखंड सहायक लेखाकार 2016 में पूछे गए महत्वपूर्ण प्रश्न, जो कि आपके आने वाले एग्जाम में भी आपसे पूछे जा सकते हैं। तो वीडियो से रिलेटेड कोई डाउट हो, क्वेरीज हो, कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। वीडियो अगर आपको इन्फॉर्मेटिव लगी तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और ऐसी इन्फॉर्मेटिव वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you friends.